बच्चों, आज हम pryayvachi या समानार्थी शब्दों के विषय में पढ़ेंगे। आज हम हिंदी ग्रामर में समानार्थी और pryayvachi शब्दों के विषय में जानने की कोशिश करेंगे। pryayvachi या समानार्थी का मतलब एक ही शब्द के कई अर्थ वाले, कई अर्थों को होना, उसको समान, जिसका अर्थ समान होता है उसको समानार्थी या pryayvachi shabd कहते हैं। तो आज हम कुछ महत्वपूर्ण शब्दों के pryayvachi देखेंगे। वायु, वायु का pryayvachi होता है पवन, अनिल, समीर, हवा। वायु का pryayvachi है पवन, अनिल, समीर, हवा। जंगल, जंगल का pryayvachi shabd है विपिन, कानन, वन, अरण्य। पक्षी, पक्षी का pryayvachi shabd है खग, चिड़िया, गगनचर, पखेरु, नभचर। खग, चिड़िया, गगनचर, पखेरु, नभचर। पुष्प, पुष्प का pryayvachi shabd है फूल, सुमन, कुसुम, प्रसून। पुष्प का pryayvachi है फूल, सुमन, कुसुम, प्रसून। भौरा, भौरा का pryayvachi है भ्रमण, भंवरा, सारंग, मधुप। नदी, नदी का pryayvachi है सरिता, तटीना, सरी, सारंग। सरिता, तटीना, सरी, सारंग। तालाब का pryayvachi है सरोवर, जलाशय, सर, पुष्कर, पोखरा। सरोवर, जलाशय, सर, पुष्कर, पोखरा। दिन, दिन का pryayvachi shabd है दिवस, दीवा, वार, प्रमाण। दिवस, दीवा, वार, प्रमाण।
उद्यान। उद्यान का पर्यायवाची है बाग, वाटिका, उपवन, बगीचा। बाग, वाटिका, उपवन, बगीचा। रात। रात का पर्यायवाची है रात्रि, रैन, रजनी, निशा, यामिनी। रात का पर्यायवाची है रजनी, रैन, निशा। सांप। सांप का पर्यायवाची है सर्प, नाग, विषधर, उरग, पवनासन। सर्प, नाग, विषधर, उरग, पवनासन। सिंह। सिंह का पर्यायवाची है केसरी, शेर, सारंग। केसरी, शेर, सारंग। अब हम फिर से पर्यायवाची शब्दों को दोहराते हैं। हिमालय, हिमाचल, गिरिराज, पर्वतराज। हिमालय, हिमाचल, गिरिराज, पर्वतराज। कमल, पंकज, नीरज, सरोज, जलज। पंकज, नीरज, सरोज, जलज। पहाड़, पर्वत, गिरी, अचल, नग, भूधर। पर्वत, गिरी, अचल, नग, भूधर। नदी, सरिता, तटिना, सरी, सारंग। सरिता, तटिना, सरी, सारंग। तो बच्चों, ये कुछ पर्यायवाची शब्द हैं, जैसे कि बादल। बादल का है मेघ, घन, जलधर, जलद, वारिद, नीरद। मेघ, घन, जलधर, जलद, वारिद, नीरद। सूर्य का रवि, सूरज, दिनकर, प्रभाकर, दिवाकर। सूर्य का पर्यायवाची शब्द है रवि, सूरज, दिनकर, प्रभाकर, दिवाकर।
चंद्रमा, चंद्रमा का pryayvachi shabd है चंद्र, शशि, राकेश, सोम, मयंक। चंद्रमा का pryayvachi shabd है चंद्र, शशि, राकेश, सोम, मयंक। किसान, किसान का pryayvachi है कृषक, भूमिपुत्र, हलधर, खेतीहर। कृषक, भूमिपुत्र, हलधर, खेतीहर। अश्व, अश्व का pryayvachi है वाजी, घोड़ा, घोटक, रविपुत्र, हय, तुरंग। वाजी, घोड़ा, घोटक, रविपुत्र, हय, तुरंग। मनुष्य, मनुष्य का pryayvachi shabd है आदमी, नर, मानव, मानुष, मनुज। आदमी, नर, मानव, मानुष, मनुज। तो बच्चों, आपने ये कुछ pryayvachi shabdों को देखा और पढ़ा। आशा है कि आप इन शब्दों को जरूर दोहराएंगे और समझने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।